उज़्मा साहिबा, शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी और उसके बाद imran khan के ऊपर बड़े बड़े मुकदमात,
बड़े बड़े मुकदमात, अभी तो बड़े बड़े मुकदमात हुए नहीं भाई, पहले ही रोने लग गए हो।
ऐसे बयानात मियाँ साहब भी तो देते रहे हैं, मरियम साहिबा भी तो उस हवाले से कहती रही हैं, बल्कि आप भी पीछे खड़ी होती थी।
क्या हो गया? बड़ा वो लीडर बनते हैं ना, वो डरते किसी से नहीं, वो किसी के आगे सर नहीं झुकाते, तो फिर रोते क्यों हैं?
देखिए, बेसिकली PTI एक पुरअमन पार्टी, हम कोई फाशिस्ट पार्टी तो है नहीं। खुदा न खास्ता अगर वो गिरफ्तारी तक बात गई तो मेरा ख्याल है हुकूमत का चलना फिर मुश्किल हो जाएगा।
तो I don't think कि किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ऐसे बंदे को दिखाना।
मैम, ये एंकर जमील फारूकी साहब के ऊपर भी ऐसे इंपोर्टेड मुकदमात बना के उनको अरेस्ट कर लिया गया।
इससे ज़्यादा फाशिस्ट गवर्नमेंट मैंने कभी नहीं देखी। जो एंकर्स गिरफ्तार हो रहे हैं, सहाफ़ियों को मारा जा रहा है, कमीज़ें फाड़ी जा रही हैं।
एक तरफ से आप जोर लगाएंगे, दूसरी जानब से वो जोर लगाएंगे, तो फिर मुल्क के बारे में कौन सोचे?
कोई इसमें कोई imran khan साहब इतनी बड़ी शख्सियत नहीं है कि उनको हाथ कोई नहीं डाल सकता।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं BOL Buzz और मैं हूं सैयद अली रज़ा। इंपोर्टेड हुकूमत इंपोर्टेड मुकदमात बना रही है। बोल न्यूज़ के मारूफ senior anchor person Jameel Farooqui के ख़िलाफ़ भी एक मुकदमा बना के उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है। और गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि imran khan के ऊपर हीनियस मुकदमा दर्ज करके उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की। बनी गाला के जो अतराफ़ है उसके जानिब एक ऐसी फ़ज़ा क्रिएट की गई, यूँ लग रहा था कि इम्पोर्टेड हुकूमत वो काम करने जा रही है कि जिसके बाद पूरे मुल्क में एक अनार्की की सी सूरत हाल पैदा होगी और एक बहुत बड़ा सियासत में इस्तेहकाम पैदा होगा। इस वक्त मैं पंजाब असम्बली के बाहर मौजूद हूँ और जो MPAs हैं आए हुए उनसे हम बात करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि वो इस इक़दामात को कैसा देखते हैं और इस इंतकाम की सियासत के बारे में वो क्या कहते हैं और आज़ादी राय के ऊपर जो कदगन लगाते जा रहे हैं ये लोग। गुज़िश्ता दिन हमने देखा कि हमारी बोल न्यूज़ की नशरियात को भी बंद कर दिया गया और इस आज़ादी सहाफ़त के ऊपर इस हमले को जो ऐवान के मुक़द्दस ऐवान में बैठे जो MPAs हैं वो कैसा देखते हैं, आइए जानते हैं। उज़्मा साहिबा, शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी और उसके बाद imran khan के ऊपर बड़े बड़े मुकदमात,
बड़े बड़े मुकदमात, अभी तो बड़े बड़े मुकदमात हुए नहीं भाई, पहले ही रोने लग गए हो, पहले ही चीखा मारनी शुरू कर दी। हौसला, बड़े मुकदमात वो होते हैं जो हमारे ख़िलाफ़ हुए थे, बड़े मुकदमात वो होते हैं जिस पे आप गद्दारी और बगावत पे, आज भी मेरे पे गद्दारी बगावत के 3 मुकदमात हैं, तो उनके हौसला करें। क्या हो गया? बड़ा वो लीडर बनते हैं ना, वो डरते किसी से नहीं, वो किसी के आगे सर नहीं झुकाते, तो फिर रोते क्यों हैं?
ये इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं हैं।
कैसे इंतकामी कार्रवाई? अगर उनको imran khan के, उनको आदत है हर बंदे को जूती की नोक पे लेने का, हर एक की तौहीन करने का, अगर ये हक उनको आइनी तौर पर आप देना चाहते हैं तो ज़रूर दे लें, लेकिन ये मुमकिन नहीं होता एक मुल्क के अंदर कि imran khan जैसे आदमी को, जिसके लिए ना इदारे मैटर करते हैं, ना जिसके लिए कोई जो है वो किसी इदारे का कोई सरबराह मैटर करता है? जिसको दिल चाहेगा वो गाली देंगे, जिसको दिल चाहेगा वो डंडे पे जो है वो रखेंगे, धमकियाँ देंगे, ऐसे नहीं होता।
जनूबी पंजाब में सैलाब है और पूरे का पूरा डिवीज़न जो है वो ज़ेर आब है, सैकड़ों बस्तियाँ। वफाक को देखें तो वो imran khan साहब के पीछे लगा हुआ है, पंजाब को देखें तो वो कोशिशें कर रहे हैं कि अता तारड़ साहब, ज़रा अता तारड़ साहब बाउंड्री में, राना सनाउल्लाह बाउंड्री में, तो फिर उन लोगों की तरफ कौन तवज्जो देगा?
वो क्या कर रहा है? नहीं, वो क्या कर रहा है? अच्छा अच्छा, नहीं, मेरा ख्याल है अब तक शायद पूरी खबर पहुंची नहीं। Shehbaz sharif साहब डेली के हिसाब से सैलाब के ऊपर जो है मीटिंग्स कर रहे हैं। शहबाज साहब जो हैं वो 4-5 दफ़ा बलूचिस्तान के अंदर उसके अंदर हो आए हैं। ये imran khan एडमिनिस्ट्रेटेड जो है वो टेरिटरी है, यहाँ पर कोई इंसान का बच्चा नहीं घुस सकता।
अगर पंजाब और वफाक इकट्ठे हो जाएं तो कुछ देर के लिए अगर इन सैलाब मुतासरीन को देखें तो क्या हर्ज है?
प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो कहा था ना कि उन्होंने कहा था ना कि आइए बैठिए, मिसाक मईशत करते हैं, मुल्क को आगे लेके चलने की बात करते हैं, पर imran khan जैसे बददिमाग और गरूर से भरे हुए, तकब्बुर से भरे हुए आदमी के साथ कोई नहीं बैठ सकता।
ऑफर करा दिया। चौधरी इकबाल साहब, गिल साहब को आपने अंदर कर दिया, imran khan साहब के ऊपर पर्चे, ये आप नहीं समझते कि इंतकाम की सियासत है और ये जुर्लू रिवर्स भी हो सकता है?
नहीं, रिवर्स तो पहले हो चुका है सारा कुछ, हमारे साथ सारा कुछ नहीं हुआ। ख़वातीन भी हमारी महफूज नहीं रही और बंदे भी महफूज नहीं, सारा कुछ होता रहा है। तो ये नहीं कि हमको क्या कहते हैं इंतकामी कार्रवाई कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। ये तो जो कानून है वो अपना रास्ता लेता है। कानूनी मामला जो है वो तो हमारी इस्तिताअत से बालातर है। तो जिसने कानून ब्रेक किया है उसने भुगतना है, जिसने जो जुर्म किया है उसने भुगतना है, चाहे वो हमारा बंदा हो, चाहे वो PTI का बंदा हो, चाहे वो काफ लीग का बंदा हो, चाहे किन्हीं का भी बंदा हो, जो करेगा वो करेगा।
पंजाब में सुना है कि कुछ लोग इंटर नहीं हो रहे, सनाउल्लाह, राना सनाउल्लाह साहब, अता तारड़ साहब, मशहूद साहब।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसा मामला होगा तो वो बेल शेल करा के आ जाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं। इस तरह इनके बंदे भी बेल करा के आ जाएंगे।
आप नहीं समझते कि अगर imran khan साहब को अरेस्ट कर लिया जाता है तो एक सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हो जाएगा?
नहीं, सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा नहीं हो सकता, इसलिए कि nobody is above law. कोई बंदा भी कानून से बालातर नहीं है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर रहा हो, चाहे वो चीफ मिनिस्टर रहा हो, चाहे वो कुछ भी रहा हो, MP हो, MNA हो या आम आदमी हो, आम शहरी, nobody is above law, कानून से कोई बालातर नहीं।
imran khan साहब की जो स्पीच है उसको पैमरा ने बैन कर दिया, तो सोशल मीडिया के ऊपर कैसे इस तूफान को रोक पाएंगे?
देखें, कल आपने देखा कि सोशल मीडिया पे imran khan को किसी ने भी नहीं देखा और मैंने ये कल बात की कि बिल्कुल पेमरा ने बैन किया तो सोशल मीडिया पे व्यूअरशिप नहीं थी। देखें, जो बंदा
मिलियंस में व्यूअरशिप तो बोल के सोशल मीडिया पे थी।
नहीं थी, आप वैसे आपकी होएगी लेकिन जनरली वो फेक उनके फॉलोअर्स होंगे, लेकिन ओवरऑल सोशल मीडिया पे व्यूअरशिप नहीं थी। देखें, जो लोग देखने वाले भी हैं ना, वो भी कहते हैं अगर कोई बंदा आके मुल्क में फितना क्रिएट करता है या फसाद क्रिएट करता है या आर्मी के ख़िलाफ़ बात करता है या आके धमकियाँ देता है कि IG पे अटैक हो या सेशन कोर्ट जज, तो I don't think कि किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ऐसे बंदे को दिखाना चाहिए।
मैम, ये इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं हैं। पहले शहबाज गिल, उसके बाद हीनियस जो दफात हैं वो imran khan साहब के ऊपर लगा दिए।
देखें, शहबाज गिल ने खुदा न खास्ता आर्मी के अंदर म्यूटनी पैदा करने की बात की और वो रिकॉर्ड बयान I think आपने बोल पे भी चलाया।
ऐसे ऐसे बयानात मियाँ साहब भी तो देते रहे हैं, मरियम साहिबा भी तो उस हवाले से कहती रही हैं, बल्कि आप भी पीछे खड़ी होती थी।
देखें, सबसे पहले तो आप कंडेम करेंगे शहबाज गिल के बयान को,
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं तो करता हूँ उसको।
ठीक है। दूसरी बात, जो भी बयान आर्मी के या फ़ौज के ख़िलाफ़ हों उनको किसी भी चैनल को नहीं दिखाना चाहिए। दूसरी बात, जो मियाँ साहब ने और मरियम बीबी की बात थी, उन्होंने हमेशा से कहा कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो जाए और इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई।
मैं समझता हूँ जी किसी भी सहाफ़ी के ख़िलाफ़ सिर्फ इसलिए कि वो अपनी आवाज़ जो है लोगों तक पहुँचा रहे हैं, केस बनाना इंतहाई गलत है और उसको मैं कंडेम करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इस तरह की हरकत से अब गवर्नमेंट जो है वो बाज़ आ जाएगी और मेच्योरिटी का सबूत देगी।
और imran khan साहब की अगर गिरफ्तारी होती है तो आप कैसे रिटेलिएट करेंगे?
देखिए, बेसिकली PTI एक पुरअमन पार्टी है, हम कोई फाशिस्ट पार्टी तो है नहीं, तो इंशाअल्लाह पुरअमन एहतजाज जो है वो हम करते रहेंगे और हज़ारों की तादाद में बल्कि लाखों की तादाद में लोग निकले भी हैं, कल रात को भी निकले और खुदा न खास्ता अगर वो गिरफ़्तारी तक बात गई तो मेरा ख्याल है हुकूमत का चलना फिर मुश्किल हो जाएगा।
शहबाज गिल की हालत कैसी है उस हवाले से ज़रा बता दें।
वो आप देख ही रहे हैं टीवी पे कि कैसी है।
मैं समझता हूँ ये कानून की सियासत है, इंतकाम की सियासत नहीं। इंतकाम की सियासत तो हमने पिछले 4 साल में देखी थी। अब कानून हाथ डालेगा और अब ज़रूर डालेगा और ये कानून को हाथ भी डालना चाहिए क्योंकि इस तरह ये मुल्क नहीं चल सकता।
इस तरह तो एक सियासी अदम इस्तेहकाम नहीं पैदा हो जाएगा? एक तरफ से आप जोर लगाएंगे, दूसरी जनब से वो जोर लगाएंगे, तो फिर मुल्क के बारे में कौन सोचेगा?
नहीं, देखें, कानून जो है वो अपना रास्ता खुद बनाता है और कानून के मुताबिक मैं भी पाबंद हूँ, आप भी पाबंद हैं, हम सब पाबंद हैं। कोई इसमें कोई imran khan साहब इतनी बड़ी शख्सियत नहीं है कि उनको हाथ कोई नहीं डाल सकता। अगर कानून की खिलाफ वर्जी की है तो उनको कानून हाथ डालेगा लाजमी। और
रात को गिरफ्तारी अभी हुई नहीं तो पूरा पाकिस्तान बाहर सड़कों पे आ गया। देखो, पाकिस्तान जैम हो जाएगा imran khan की गिरफ्तारी हो गई तो, और पाकिस्तान का जाम होना पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए, पाकिस्तान उसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। और जो ये लोग करा रहे हैं उनको पता पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता, उनको पता है, जो पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ हैं उन्हें पता है कि पाकिस्तान को जाम नहीं होने देना, इसलिए imran khan गिरफ़्तार नहीं होंगे।
इस वक्त जिस तरह हम देख रहे हैं कि इम्पोर्टेड मुकदमात बनाए जा रहे हैं, ये एक सियासी अदम इस्तेहकाम नहीं पैदा करने की कोशिश की जा रही?
देखिए, सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ हुआ है, उसको बढ़ाया जा रहा है और उसको ख़त्म करने का एक ही तरीका है कि आप इस मुल्क में एक free and fair general election का इनकाद करें। एक माइनॉरिटी पार्टी हुकूमत चला रही है जो कि गैर जमहूरी है, गैर आइनी है, और प्रॉपर जनरल इलेक्शन करा के एक 5 साल मुंतखब हुकूमत को लाया जाए ताकि इसमें सियासी और मुआशी इस्तेहकाम आए।
बोल के एंकर जमील फारूकी साहब के ऊपर भी ऐसे इम्पोर्टेड मुकदमात बना के उनको अरेस्ट कर लिया गया, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
इससे ज़्यादा फाशिस्ट गवर्नमेंट मैंने कभी नहीं देखी। जो एंकर्स गिरफ़्तार हो रहे हैं, सहाफ़ियों को मारा जा रहा है, कमीज़ें फाड़ी जा रही हैं, सहाफ़ी मुल्क बदर हो रहे हैं। ये हमने ज़िया के दौर की बातें सुनी थी, बट देखा पहली दफ़ा अपनी ज़िंदगी में। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही शर्मनाक कलंक है जो मुस्लिम लीग नून और PDM अपने माथे पे लेके आगे ज़िंदगी में शायद उस तरह से कभी डिफेंड ही ना कर पाए अपने मौक़िफ़ को।
जी, काबिल मज़म्मत हुई है जो जमील फ़ारूकी साहब का आज सुबह पता चला है। इंतहाई अफसोस का मुकाम है कि सहाफ़ियों के साथ इस किस्म के मुकदमात में उन्हें मुलव्वस करके और गिरफ़्तारियाँ की जा रही हैं। कल रात से काफ़ी इलाकों में मेरे घर पे भी बोल चैनल बंद था और मैं समझता हूँ कि जी सहाफ़त का गला घोटा जा रहा है और पहले ARY, अब बोल TV, जो भी चैनल अवाम में मकबूल होता है उसको जो है उसका गला घोटने की कोशिश की जा रही है।
देखें, FIR तो उन पर दर्ज हो चुकी हुई हैं और ये भी आपको पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जो है उन्होंने वज़ीर आज़म को उसकी समरी भेज दी है और उनसे इजाज़त तलब की है कि जनाब FIR दर्ज हो गई है तो क्या इनको गिरफ़्तार किया जाए। अब ये APDM ने फ़ैसला करना है कि imran khan साहब को गिरफ़्तार किया जाए या ना किया जाए। ग्राउंड उन्होंने तैयार कर ली हुई है और ऑफ कोर्स आपको पता है कि फिर जो इस्टेब्लिशमेंट है उनका भी एक रोल है। तो ये चाह रहे हैं कि जनाब पहले आपस में कंसेंसस कर लें, उसके बाद उन पर हाथ डालें। तो आज शाम तक इसका फ़ैसला हो जाना।
आपको क्या लगता है यहाँ पर जो भी बड़ा नाम आया है उसका अंत तो अच्छा नहीं हुआ?
देखिए, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री है ना 75 साल की, इसमें जो भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ा, मैंने देखा कि जीत तो कोई भी नहीं सका। और चाहे वो नवाज शरीफ हैं, चाहे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं, या जितने भी बड़े बड़े लीडर हैं, अल्टीमेटली ये है कि पार्टियां ख़त्म नहीं होती, लीडर्स भी ख़त्म नहीं होते। नवाज शरीफ आज भी चाहे वो लंदन में है, उनकी पार्टी इंटैक्ट है और मसला इशू ये है कि उन्हीं के ऑर्डर चलते हैं। तो ये नहीं कि ये कितनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, इतनी बड़ी सपोर्ट है तो पार्टी ख़त्म हो जाएगी, और लीडरों का जेल में आना जाना लगा रहता है। सब फ़िलहाल तो ये है कि सिचुएशन इसी तरह चलेगी और एक साल इसी तरह गुजरना है और एक साल के बाद फिर जब इलेक्शन होंगे अगले तो फिर देखेंगे क्या बनता है। और हो सकता है कि उस वक्त तक PTI जो है कुछ अपने हालात को संभाल ले।
बनी गाला वाइट वॉश करने वाला है मुकदमात का, या फिर मुकदमात कुछ ऐसा करने वाले हैं?
फ़िलहाल बनी गाला मुकदमात का वाइट वाश मुश्किल है।
imran khan के जो सपोर्टर वोटर हैं वो निकलते हैं कि नहीं निकलते। imran khan साहब लोगों के दिलों में बस रहा है। तो मैं इन्हें यही कहूँगा कि ऐसे होशे होशे हथकंडे ना करें, ऐसा काम ना करें। क्या बात है, इससे पहले लोगों ने बयान नहीं दिए, ये लोग तो अदालतों के टेबल पर चले जाते थे। आज से 25-30 साल पीछे जाए ना ज़रा, तो इन लोगों ने कौन सा अदालतों को बख्शा था। अभी तो उसने खड़े होकर फ्लोर पे यही कहा है ना कि ये तो कोई जुर्म नहीं बन जाता ना।
कि कर लेना या कहना है बहुत फ़र्क है।
बिल्कुल ऐसा ही है।
आज करने में और कहने में बहुत फ़र्क है। ये जो ये कार्रवाइयाँ डाल रहे हैं, मैं यही कहूँगा कि ना डालो, ऐसे काम ना करो।
बोल के एंकर जमील फारूकी को भी इम्पोर्टेड मुकदमा बना के उठा लिया गया है, उसकी मजम्मत कर किस तरह करेंगे?
तो ये जो आवाज़ दोबारे हैं ये इनसे दबाई नहीं जाएगी, क्योंकि ये वो ज़माने पुराने नहीं रहे। वो जो छांगे मांगे की सियासत करते थे, अब दौर बदल चुका है। अब तो 3 साल 2 साल का बच्चा भी है तो उसके हाथ में भी मोबाइल है।
पंजाब असम्बली के मुकद्दस ऐवान के जो MPAs हैं उनसे हमने बात की और उनसे जानने की कोशिश की कि हालिया इम्पोर्टेड मुकदमात के हवाले से इनकी क्या राय है कि इस वक्त कल जो एक सूरत हाल बनीगाला के आसपास हमें दिखाई दी उस हवाले से, और जो इम्पोर्टेड मुकदमा जमील फ़ारूकी साहब के ऊपर बना के उनको उठा लिया गया उस हवाले से उनकी क्या राय थी वो हमने आप तक पहुँचाई। आपके आसपास कोई इंस्पिरेशनल मोटिवेशनल स्टोरी मौजूद है या आपके अंदर कोई टैलेंट मौजूद है तो हमारे फेसबुक पेज बोल न्यूज़ पर हमसे राब्ता करें। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए पाकिस्तान का नंबर 1 न्यूज़ चैनल बोल न्यूज़।
मैं हूं जैस्मीन मंजूर और आप मुझे देखेंगे सिर्फ बोल पर।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।